हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज हम देखने वाले हैं यहाँ पे आपकी ardhvashik pariksha जो होने वाली है। देखिए यहाँ पे आपका hindi ka paper जो है कक्षा 6 का आपका हो चुका है। यहाँ पे अंग्रेजी का जो हम आपके लिए पेपर है उसके लिए लेकर के आ चुके हैं। यहाँ पे आप सभी क्वेश्चन को देख लेंगे अच्छे तरीके से, सबके आंसर आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। तो इस प्रकार आपका रहने वाला है। देखिए यहाँ पे आप देखेंगे कुछ निर्देश दिए जाएंगे आपको, उन्हें पढ़ लेना है। यहाँ पे क्वेश्चन देखेंगे आप, कक्षा 6वीं अंग्रेजी का यहाँ पे आपके लिए फुल सॉल्यूशन यहाँ पे मिलने वाला है। सभी के आंसर आपको यहाँ पे मिलेंगे। देखिए आपको यहाँ पे एक गद्यांश दिया गया है, पद्यांश छोटा सा दिया गया है कुछ, यानी कि कुछ स्टेंजा, इसको आपको कुछ क्वेश्चन इसी के अकॉर्डिंग दिए गए हैं, इनके आंसर आपको देना है। तो यहाँ पे है choose the correct pair of rhyming words and write. तो यहाँ पे देखेंगे trees, bees, fathers, mothers, flowers, butterflies, sister, birds. तो यहाँ पे ट्रीज, बीज इसका सही आंसर यहाँ पे आपका हो जाना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन है आपका choose the correct spelling and write. तो यहाँ पे बर्ड्स की जो राइट स्पेलिंग इसमें दी गई है वो है यहाँ पे V I R D S, words. यहाँ पे ये आपका वी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है आपका the plural word for monkeys. Plural क्या है मंकी का, मंकीज हो जाएगा। यहाँ पे इस प्रकार से आपका आंसर हो जाएगा M O N K E Y S. यहाँ पे अगला क्वेश्चन है आपका the opposite gender of brother. Brother का उल्टा क्या होता है, तो सिस्टर यहाँ पे आपका आंसर हो जाना है। बिल्कुल रियल आंसर यहाँ पे सभी को आपको प्रोवाइड कराए जाने हैं। चलिए आगे देख लेते हैं। यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन है which of the following words is a noun. तो यहाँ पे नाउन कौन सा है, तो चेयर यहाँ पे आप आंसर लिख देंगे, इसका चेयर आंसर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है चूज द करेक्ट पेयर। तो यहाँ पे जो पेयर आपके बन रहे हैं उनके लिखना है आपको। तो बस का पेयर किससे बन जाएगा, ड्राइवर से बन जाएगा आपका। और ब्लैक बोर्ड का पेयर जो है वो आपका टीचर जी से बन जाएगा। और वुड, कॉबलर, मेडिसिन, पोस्टमैन, ये आपके पेयर नहीं बन रहे हैं तो इन्हें आपको नहीं लिखना है, इन्हें आपको छोड़ ही देना है, बिल्कुल लिखना ही नहीं है ना। जो पेयर बन रहे हैं आपको चूज the correct pair, तो पेयर बन रहे हो वो आपको लिखना है। दो पेयर बन रहे हैं यहाँ पे, बस का ड्राइवर से एंड ब्लैक बोर्ड का टीचर से। तो इस प्रकार से आप इन दोनों को लिख देंगे, है ना। चलिए आगे लिख देते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 7 है, look at the picture, north is on the top in which direction in south. तो यहाँ पे आपका बॉटम हो जाएगा, यानी कि नीचे की ओर साउथ का डायरेक्शन आ रहा है आपका। देखिए यहाँ पे नॉर्थ होता है इस प्रकार से, north, north west east south, इस प्रकार से आपका ये साउथ बॉटम साइड में आ जाएगा नीचे के। आगे देख लेते हैं। देखिए which of the following groups contain only the wild animals. तो यहाँ पे आपको जो ग्रुप दिया गया है, अलग-अलग आपको जानवरों के नाम दिए गए हैं, जो वाइल्ड एनिमल्स हैं उनके नाम आपको चूज करने थे। तो यहाँ पे लायन, टाइगर, फॉक्स, ये आपके वाइल्ड एनिमल्स के नेम हो जाते हैं। आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा टाइगर, लायन, फॉक्स, we वाला आंसर। आगे देख लेते हैं, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है आपका।
तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन पूछ रहा है, write the names of two indoor and two outdoor games for from the given pictures. तो यहाँ पे आपको ये जो पिक्चर्स दी गई इनके अकॉर्डिंग आपको इनका नाम लिखना है कि इस खेल का नाम क्या है। तो पहला जो आपको दिया गया है इंडोर एंड आउटडोर दिए गए हैं। तो पहला आपका जो दिया गया है चित्र, ये आपका चेस हो जाएगा, तो यहाँ पे आप चेस लिख देंगे। सेकंड लूडो, लूडो को यहाँ पे चित्र दिया गया है। इसके बाद है आपका क्रिकेट है, इसके बाद बैडमिंटन है। तो इस प्रकार से आप सभी को कर लेंगे। आगे आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन है, चित्र में जो आपको ऑब्जेक्ट दिए गए हैं उनके नाम आपको लिखने हैं सही सही। यहाँ पे आपको गलत दिए गए हैं, इस इधर उधर आपको शब्द दे दिए गए हैं, सही लिखना है। तो बी ओ वाई हो जाएगा सही, इसका हो जाएगा आपका ट्री, इसका डॉग हो जाएगा, इसका वॉल हो जाएगा, इसका शूज़ हो जाएगा, S H O S E shoes. आगे देख लेते हैं हम आपका दूसरा क्वेश्चन, इसका लीफ में दिए गए विलोम शब्दों की सहायता से वाक्य पूर्ण करें। तो यहाँ पे ये विलोम शब्द जो है वो दिए गए हैं, इसको वाक्य आपको पूर्ण करना है। Hari is tall है but his sister is short, the woman is young. यहाँ पे आंसर आप देखते जाएंगे, ये आपके आंसर हैं। इस प्रकार से आंसर याद कर लेंगे ये सभी। देख लीजिए, rearrange the jumbled sentence and write. Old five years is he, he is five year old. Bird can fly very fast, she plays with her doll, mother is going to the work the park. तो यहाँ पे इस प्रकार से आप सभी के आंसर याद कर लेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है आपका, यहाँ पे आप देखेंगे play with dolls, grow on trees, brings us letters, flicks in the air. तो यहाँ पे आपको जो सेंटेंस दिए गए हैं, तो एन एप्पल तो ग्रोज ग्रो ऑन ट्रीज, और girls play with dolls, the postman brings us letter, an aeroplane flies in the air. इस प्रकार से आप सभी को लिख देंगे। चलिए आगे देख लेते हैं। तो यहाँ तक आपके सभी क्वेश्चन के जो है आंसर वो कंप्लीट हो जाते हैं। कक्षा छठवीं अंग्रेजी का यहाँ पे आपकी ardhvashik pariksha मूल्यांकन की वर्कशीट जो है कंप्लीट करा गई। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में।